सो फाइनली इंडिया का first ever silver ETF launch हो गया है ICICI Prudential म्यूचुअल फंड की तरफ से। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, कितना मिनिमम इन्वेस्टमेंट है, क्या-क्या रिस्क हैं सिल्वर में इन्वेस्टमेंट के, किन लोगों को इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए एंड क्या स्ट्रेटजी आपको यूज करनी चाहिए जब आप इसमें इन्वेस्ट करोगे। किस तरीके से ब्रोकर के थ्रू आपको इस ETF में इन्वेस्ट करना है उसकी बात हम बाद में करेंगे, बट फिलहाल पहले बात करते हैं कि ETF क्या होता है। सो ETF बेसिकली एक इस तरीके की चीज़ है जो कि एक पर्टिकुलर सेट ऑफ कंपनीज में या किसी एक इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्ट करती है। फॉर एग्जांपल समझ लीजिए कोई ETF अगर ऑटो सेक्टर का है तो देन वो ऑटो सेक्टर की कंपनीज में अपनी मेजरली इन्वेस्टमेंट करेगा। इसी तरीके से अगर कोई ETF IT sector का है तो देन वो IT में इन्वेस्टमेंट करेगा। अगर कोई निफ्टी 50 का ETF है तो देन वो निफ्टी 50 की कंपनीज में इन्वेस्ट करेगा एंड सेम प्रपोर्शन में करेगा। एंड इसी तरीके से अगर कोई गोल्ड का ETF था पहले तो वो गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करता था 90 से 95%, एंड अभी फाइनली सिल्वर का ETF आ चुका है तो ये क्या करेगा, ये अपनी जो मेजर इन्वेस्टमेंट है वो सिल्वर में करेगा। सो ये लोग बेसिकली आपसे एंड आप जैसे और लोगों से पैसा इकट्ठा करके सिल्वर बाय करेंगे फिजिकली एंड उसको वॉल्ट्स में स्टोर करके रखेंगे एंड जिस तरीके से उसकी वैल्यू में फर्क आएगा उस तरीके से आपको भी रिटर्न मिलेगा। अब यहाँ पे एक बात आती है कि यहाँ पे आप कितनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, तो ये जो पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड है इसमें आप मिनिमम हंड्रेड रुपीज भी इन्वेस्ट कर सकते हो। बट यहाँ पे एक चीज समझने वाली है कि जब भी हम बात करते हैं गोल्ड की, सिल्वर की, डेट इंस्ट्रूमेंट्स की, जो भी अलग तरीके के होते हैं, वहां पे आप अपना मेजर पोर्शन इन्वेस्ट नहीं करते हो अनटिल एंड अनलेस आप बहुत ही सीनियर सिटीजन हो। अगर आपको एक फिक्स्ड इनकम चाहिए या थोड़ी सेफ इनकम चाहिए तो आपको, अगर आप अभी यंग हो और या फिर आप अपने थर्टीज में फोर्टीज में हो तो देन आपको जो अपनी मेजर इन्वेस्टमेंट है वो थोड़े से अग्रेसिव इंस्ट्रूमेंट्स में करनी चाहिए। तो इसलिए ये जो सिल्वर है या गोल्ड है ये आपके पोर्टफोलियो का सिर्फ कुछ परसेंटेज ही होना चाहिए। ये नहीं कि सिल्वर ETF आया है या कोई गोल्ड ETF आया है तो आप भर के उसमें इन्वेस्टमेंट कर दो। आपको अपने गोल्स को भी ध्यान में रखना है, फिर ही इन्वेस्टमेंट करनी है। एंड यहाँ पे आपको सिर्फ कुछ परसेंटेज लाइक दो परसेंट तीन परसेंट आप अपने पोर्टफोलियो का सिल्वर में एलोकेट कर सकते हो एंड सिमिलरली आप दो से तीन परसेंट अपने पोर्टफोलियो का गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हो, डिपेंडिंग ऑन कि आपके क्या गोल्स हैं, वो सारी चीज़ें वेरिएबल हैं। बट फिर भी आपको इतनी ही इन्वेस्टमेंट करनी है, इससे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपको गोल्ड और सिल्वर में नहीं करनी है, बिकॉज लॉन्गर रन में गोल्ड और सिल्वर कभी भी इक्विटी मार्केट्स को बीट नहीं कर पाएंगे। ये सिर्फ आपको इन्फ्लेशन से थोड़ा सा ज़्यादा, बैंक डिपॉजिट से, फिक्स डिपॉजिट से थोड़ा सा ज़्यादा रिटर्न दे सकते हैं and even in some cases थोड़ा सा नेगेटिव रिटर्न्स भी दे सकते हैं। सो ये सारी बातें हो गई। अभी हम चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर एंड वहां पे देखते हैं, सारी डिटेल समझते हैं इस पर्टिकुलर ETF की एंड अलग-अलग ब्रोकर्स के थ्रू मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप वहां पे इन्वेस्ट कर सकते हो, क्या सारा प्रोसीजर रहने वाला है।
तो अब सबसे पहले यहाँ पे कि अगर आप अप्लाई करना चाहते हो ETF में या बाद में भी कभी शेयर्स बाय करना चाहते हो तो एक Demat Account आपके पास होना चाहिए जरूर से। तो अगर आपके पास अभी नहीं है तो आप एंजल वन में अपना फ्री में अकाउंट ओपन करवा सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर फ्रीली आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो आप पहले वो करवा लीजिए। अब उसके बाद यहाँ पे हम आ चुके हैं सबसे पहले इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जो कि ICICI वालों की है।
तो ये सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप एक बार जाकर खुद से भी चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देखोगे इन्होंने लिखा हुआ है aim to add a silver lining to your portfolio. So basically ये सारी चीज़ें जो भी गोल्ड है, सिल्वर है, डेट फंड्स होते हैं, ये सब आपको हेजिंग पर्पज से होते हैं। ये नहीं कि यहाँ से आपकी बहुत इनॉर्मस वेल्थ क्रिएट हो जाएगी, बट यस ये नहीं कि आप हंड्रेड परसेंट अपना पैसा इक्विटी में लगा दो, उसके लिए ये चीज़ें हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम नीचे चलते हैं, ये सारी यहाँ पे स्कीम हाईलाइट्स हैं। यहाँ पे मेन चीज़ जो यहाँ पे की फीचर्स है यहाँ पे हम देखते हैं, तो ये तो स्कीम नेम है। उसके बाद यहाँ पे पीरियड है कि कितने टाइम तक यहाँ पे आप अभी इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, that is N F O, that is new fund offering. जैसे कोई स्टॉक लिस्ट होने वाला होता है तो वहाँ पे I P O होता है, इसी तरीके से इसमें NFO होता है। हालांकि इसके बाद भी आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो बिकॉज एक ओपन एंडेड फंड है एंड ETF है, तो इसमें आप कभी भी इन्वेस्ट कर सकते हो। बट फिलहाल जो पीरियड है वो है जनवरी फिफ्थ, दैट इज कल ये लॉन्च हुआ है, एंड नाइनटीन तक यहाँ पे जो वो यहाँ पे आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। देन उसके बाद ये फिर लिस्ट हो जाएगा एक्सचेंज में और फिर आप उसमें कभी भी बाइंग सेलिंग कर सकते हो। तो ये हो गया इसका टाइम पीरियड। उसके बाद है टाइप ऑफ स्कीम, ठीक है। तो ये ओपन एंडेड स्कीम है। उसके बाद यहाँ पे जो मेन चीज़ है वो है यहाँ पे मिनिमम एप्लीकेशन, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे फिफ्थ जनवरी से लेकर नाइनटीन जनवरी तक अप्लाई करते हो, that is during NFO period apply करते हो, तो मिनिमम यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ है। तो आपको यहाँ पे मिनिमम हंड्रेड रुपीज़ की ही बिड करनी पड़ेगी। उसके बाद जब यहाँ पे लिस्ट हो जाएगा तो फिर आप यहाँ पे वन यूनिट भी बाय कर सकते हो। अब इसका वन यूनिट का प्राइस क्या रहेगा, तो वो बेसिकली रहेगा current market price of silver. अगर समझ लीजिए सिल्वर का प्राइस सेवेंटी थाउजेंड है तो divided by one thousand is equal to seventy rupees आ जाएगा, ठीक है। तो इसका एक यूनिट का प्राइस रहेगा सेवेंटी। अगर सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ सिल्वर का प्राइस है तो फिर आप वहाँ पे एक यूनिट भी बाय कर सकते हो मिनिमम। और उसके अगर आप ज़्यादा करना चाहते हो, दो तीन चार यूनिट, जितने यूनिट्स भी करना चाहते हो, फिर वो आप कर सकते हो जब ये लिस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारा हो गया। उसके बाद एक चीज़ यहाँ पे है, दैट इज़ यहाँ पे अगर आपके पास थर्टी थाउजेंड यूनिट्स हैं, मतलब यहाँ पे मैंने उनकी इंटरव्यू भी सुनी थी जो इनके यहाँ पे आए हुए थे ICICI म्यूचुअल फंड वालों के, तो उन्होंने कहा था कि अगर आपके पास यहाँ पे थर्टी थाउजेंड यूनिट्स हो जाते हैं इस सिल्वर ETF के, तो देन आप हमारे पास आ सकते हो एंड हम आपको physical delivery भी प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। तो ये वो चीज़ है अगर आप बाद में physical delivery चाहते हो, हालांकि ETF है तो आपको physical delivery की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसको अपने Demat Account में स्टोर करके रखिए, physical delivery में फिर आपको बहुत झंझट पड़ेगा। उसके अलावा एग्जिट लोड कोई भी नहीं है। एंड एग्जिट लोड बेसिकली क्या होता है कि अगर आप लाइक कोई टाइम पीरियड से पहले एग्जिट करते हो तो आपको कोई पेनल्टी लगती है, फीस लगती है, तो ये वहाँ यहाँ पे कोई भी नहीं है, ETF में जनरली नहीं होता है। अब उसके बाद यहाँ पे बेंचमार्क, तो ये किसको ट्रैक करेगा, that is domestic price of silver, ठीक है। जो भी डोमेस्टिक हमारे इंडिया में सिल्वर का प्राइस चल रहा होगा उसको ये ट्रैक करेगा, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग ये चलेगा। और हमारा जो डोमेस्टिक सिल्वर है वो किसके अकॉर्डिंग चलता है, वो बेसिकली ग्लोबल मार्केट्स के अकॉर्डिंग चलता है, that is L B M A, that is London Bullion Market Association है शायद ये, हाँ तो वही है, उसके अकॉर्डिंग चलता है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे M I C R checks, तो अब यहाँ पे पेमेंट्स किस तरीके से एक्सेप्ट होंगी, तो अगर तो आप देखो चेक के थ्रू करने वाले हो तो देन यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है Business hours of January fourteen. तो अगर आप चेक के थ्रू करने वाले हो तो फिर फोर्टीन जनवरी से पहले पहले आपको करना है, that is M I C R cheques के थ्रू अगर आप करने वाले हो तो फिर फोर्टीन जनवरी से पहले पहले आपको करना है, दैट इज बिजनेस आवर्स, ठीक है। फोर्टीन जनवरी के बिजनेस आवर्स से पहले पहले, ये नहीं कि रात को ग्यारह बजे जा रहे हो आप चेक करवाने, ठीक है, वो होगा भी नहीं। उसके अलावा अगर आप यहाँ पे जो है वो आर टी जी एस करवाने वाले हो तो देन फिर आप जनवरी नाइनटीन तक भी करवा सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर आप ब्रोकर के थ्रू करोगे अपने तो फिर आपको इतना चक्कर नहीं पड़ेगा, ये सारी चीज़ें आपको वहीं पर जो है वो सोल्व हो जाएंगी, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे कुछ जानने वाला नहीं है। सो ये सारी मेन चीज़ें हो गई इसके बारे में, ETF के बारे में। मिनिमम हंड्रेड रुपीज़ इन्वेस्टमेंट है एंड आप शुरू कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको दो ब्रोकर्स के थ्रू बता देता हूँ कि किस तरीके से आपको इन्वेस्ट करना है। सबसे पहले हम देखेंगे एंजल वन के थ्रू एंड देन हम देखेंगे ज़ेरोधा के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम चलते हैं एंजल वन में, ठीक है। तो एंजल वन में यहाँ पे मैंने वेब पोर्टल ओपन किया हुआ है, आप अपना मोबाइल में भी ओपन कर सकते हो एंड देन वहाँ पे आपको जो है दिख जाएगा म्यूचुअल फंड्स वाले टैब में। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें कहाँ पे जाना है, यहाँ पे हमें जाना है यहाँ पे मोर में, ठीक है। ये लास्ट वाला टैब जो है मोर वाला, उसके बाद यहाँ से हमें म्यूचुअल फंड्स वाले टैब में जाना है। आप इसको पीसी में ओपन कर सकते हो। देन म्यूचुअल फंड्स में जब आप जाओगे तो यहाँ से आपको दिखेगा बेसिकली NFO, ठीक है। ये यहाँ पे NFO दिख रहा है, थर्ड वाला ऑप्शन, इस पे जाना है। देन यहाँ पे आपको सारी इक्विटी स्कीम्स दिख जाएंगी जो भी ओपन है। हमें यहाँ पे जाना है डेट स्कीम्स में, ठीक है। अब डेट स्कीम्स में जैसे आप जाओगे तो सबसे ऊपर आपको दिख जाएगा ICICI Prudential silver ETF। Open date है इसकी फिफ्थ जनवरी, जैसे हमने बात करी, क्लोजिंग डेट है नाइनटीन जनवरी एंड मिनिमम अमाउंट है हंड्रेड रुपीज़ का। अब इस पे जैसे आप यहाँ पे बाय पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इसको ऑलरेडी बास्केट में ऐड कर रखा है, तो मैं यहाँ से पीछे जाता हूँ। तो यहाँ से हम इसकी बास्केट ओपन कर लेते हैं अपनी व्यू बास्केट में हम जैसे जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये आ गया। अगर वहाँ पे आप क्लिक करोगे तो उसके बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप जितना भी अमाउंट फिल करना चाहते हो, ठीक है, अगर समझ लीजिए आप यहाँ पे टेन थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप सिंपली यहाँ पे जो है टेन थाउजेंड इस तरीके से फिल कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे देखोगे यहाँ पे लिखा जाएगा pay investment amount from Angel Broking. तो अगर तो आपके अकाउंट में ही पैसे हैं दैट इज एंजल वाले में, तो फिर वहीं से आप पे कर सकते हो यहाँ पे। बट अगर आप कहीं से और से पैसे डिपॉजिट करवाना चाहते हो, कहीं और से करना चाहते हो, तो फिर यहाँ पे सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करके आप यहाँ से कर सकते हो। बट अगर आपके अकाउंट में पैसे हैं तो फिर आप वहीं से सिंपली कर सकते हो। सिंपली प्लेस ऑर्डर पर आप क्लिक करोगे तो आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको मैं बता दूँ, यहाँ पे नाइनटीन जनवरी से पहले पहले आपको कुछ भी अपना शो नहीं करेगा इन्वेस्टमेंट में। ये सेम आईपीओ की तरह ही है, जैसे आईपीओ में होता है, आपने एप्लीकेशन दे दी, उसके बाद जब वो लिस्ट होता है तो फिर आपके अकाउंट में शो करेगा। सो इसी तरीके से नाइनटीन जनवरी तक आप एप्लीकेशन दे सकते हो। उसके बाद ये जब लिस्ट हो जाएगा तो आपको आपके अकाउंट में शो करना शुरू कर देगा कि आपके पास इतने यूनिट्स पड़े हैं इसके, इतनी उसकी वैल्यू है, इतना जो आपको रिटर्न मिल रहा है उस पर, ठीक है। तो वो फिर उसके बाद आपको दिखना शुरू हो जाएगा। अब ये हमारा हो गया एंजल वन के थ्रू। अभी हम देख लेते हैं कि ज़ेरोधा के थ्रू आपको किस तरीके से करना है। वो ज़ेरोधा भी बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं। तो ज़ेरोधा देखो जो काइट वाला है वो तो स्टॉक्स के लिए है, वहाँ से आप नहीं कर पाओगे। इसके लिए आपको यूज़ करना पड़ेगा coin, that is Zerodha coin जो है, जिसमें म्यूचुअल फंड्स ETF में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। तो वो आपको कोई अलग से अकाउंट नहीं बनाना है, जो आपका अकाउंट है ज़ेरोधा काइट में चल रहा है, सिंपल वहीं पर लॉगिन कर लेना आपको कॉइन में, सेम मतलब डिटेल्स के साथ लॉगिन कर लेना है। एंड इस तरीके से आपका यहाँ पे जो है कुछ ओपन हो जाएगा, आप अपने मोबाइल में भी कर सकते हो। एंड देन यहाँ पे आप देखोगे सबसे ऊपर है डैशबोर्ड, म्यूचुअल फंड्स, ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। तो यहाँ से आपको जाना है लास्ट वाले ऑप्शन में ETF and S G Bs, that is sovereign gold bonds, ठीक है।
सो, यहाँ पे आपको सारे आगे ओपन ईटीएफ्स यहाँ पे सारे दिखाने शुरू कर देगा। सो, सबसे ऊपर यहाँ पे देख रहे हो एक आईसीआईसीआई वालों का निफ्टी ऑटो ईटीएफ भी है। सो, इसकी भी अगर आप वीडियो चाहते हो मेरे को जरूर से बताना कि क्या इसमें हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो। और देन यहाँ पे हमें ICICI Prudential silver ETF दिख रहा है। तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे ऑफर क्लोज लिखा है कब होगी, मिनिमम अमाउंट लिखा होता है। सिंपली इस पर भी आप क्लिक करोगे प्लेस ऑर्डर पे, तो यहाँ पे आ जाएगा कि अमाउंट कितना इन्वेस्ट करना चाहते हो। यहाँ पे आप सिंपली फिल करोगे, देन आपका यहाँ पे कंफर्म करोगे तो आप उसके आप पेमेंट वाले पेज पे चले जाओगे, पेमेंट करके सिंपली आपका एप्लीकेशन प्लेस हो जाएगा। सो यही सिर्फ छोटी सी चीज़ें करनी है, इसके अलावा कुछ ज़्यादा नहीं करना है। सिल्वर ETF है तो सिल्वर को ट्रैक करने वाला है। अब यहाँ पे मैंने आपको फिर से बता दिया पहले भी कि सिल्वर है तो आप इसको ऐसा मत समझो कि आपको एक साल में पैसा डबल हो जाएगा, ट्रिपल हो जाएगा, बिकॉज सिल्वर गोल्ड ये सारी कमोडिटीज़ जो है धीरे धीरे चलती हैं, टाइम लेती हैं चलने में, ठीक है। सो इसलिए आपको सिर्फ इसको अपने पोर्टफोलियो का कुछ परसेंटेज ही देना है। बट यस, डाइवर्सिफिकेशन के लिए अच्छी चीज़ है। मैं बहुत टाइम से चाहता था कि सिल्वर का ETF आए, बिकॉज हमारे पास ऑप्शन होने चाहिए, अदरवाइज सिल्वर में इन्वेस्ट करने का हमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं है। गोल्ड में इन्वेस्ट करने के लिए हमारे पास गोल्ड ETF है, गोल्ड बीज है, उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास जो है वो डिजिटल गोल्ड भी है, हालांकि बहुत अच्छा ऑप्शन नहीं है वो, सोवरन गोल्ड बॉन्ड्स भी थे, बट यहाँ पे सिल्वर में इन्वेस्ट करने का कोई भी ऑप्शन नहीं था। बट अभी फिलहाल हमारे पास सिल्वर का ETF आ गया है। आने वाले टाइम में सिल्वर के म्यूचुअल फंड्स भी आ जाएंगे, that is funds of funds भी आ जाएंगे, तो उनके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगा। सो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए जो लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उनको सिल्वर पसंद है, चांदी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, बट उनको पता नहीं कि किस तरीके से करना है। सो ये वीडियो उनके साथ शेयर करिए। अगर आप मेरे से कोई बात करना चाहते हो, कोई सवाल है आपका, और आप छोटी छोटी रील्स देखना चाहते हो फाइनेंस से रिलेटेड छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन, तो देन मेरे को आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।